Welcome और स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू pubg तो मोबाइल गेम प्ले वीडियो में, जिसमें तुम्हारा भाई solo वर्सेस squad खेल के गलत सीन करने आ चुका है है ना। अब देखो यार solo वर्सेस squad में यार दिक्कतें दबा दबा के होती है, क्योंकि देखो बंदे चार होते हैं और आप अकेले, और यार आपको पकड़ के कभी भी पेल दिया जा सकता है, तो दिक्कतें बहुत होंगी, लेकिन तुम्हारा भाई ढीठ है तो फिर भी रस करके ही मानेगा। फिलहाल सेवरनी आ रखा हूं मैं अपना मुंह और ये शॉटगन उठा के, और देखो क्या सीन होते हैं यहाँ। अब यहां तुम्हारे भाई को उतरते ही सिर्फ और सिर्फ शॉटगन मिलती है, वो भी दो दो। खैर उससे भी भैया ढीठ होने के कारण अपन अंधा रस करते हैं। तीन बंदों की पेटी बना दी गई है, लेकिन एक इनका बंदा अभी भी बाकी है। और यहाँ पे बॉट बूट पेल के और ये तीन बंदों की पेटी पार्टी लूट के यार मुझे एम solo और ओजी मिल जाती है, जो कि काफी है यार पेटी बनाने के लिए काफी है ये दो गने। और साथ ही साथ यूएमपी चार पांच भी पड़ी होती है तो वो भी उठा लेता हूँ। खैर यहाँ आगे पे गोली गोली चली थी तो देखता हूँ क्या सीन चल रहा है यहाँ पे। और इसी के साथ हमारी पहली squad पूरी ढिल जाती है, है ना। और इन भाई ने मेरे ख्याल से बॉट को नॉक करके रखा था यार, तड़पने के लिए छोड़ रखा था बॉट को, है ना। तो यही होता है यार, मैं कहता रहता हूं ना बॉट पे अत्याचार यही होता है। नॉक कर दिया, बेचारा वहां तड़प रहा है यार। मैंने बोला ऐसे कैसे, तो पहले मैंने बॉट की पेटी बनाई, फिर ये भाई यहाँ कैंप करके बैठ ही चुके थे और ऊजी पे होलो होलो लगा के यार उस भाई की भी पेटी बना दी। खैर जब मैं उतरा था यहाँ पे सिर्फ यही बंदे नहीं थे, और भी बंदे थे, दूर साइड पे भी गोली गोली चल रही थी, है ना। तो मैं क्या करता हूँ भैया, ये जो गने हैं सस्ती गने, इन्हीं से रस करूंगा। आगे आ चुका हूँ, आगे चर्च चुर्च में जाके देखूंगा कि यार सीन क्या चल रहे हैं। अब देखो solo squad में आप अंधा रस करते हो तो अपने रिस्क में करना, क्योंकि यार जब चार बंदे गोली चलाते हैं ना, बचना काफी दिक्कतदायक हो जाता है। खैर आगे ढीठता फिर भी होंगी, तो यहाँ पे आगे गोलियां चली है और मैं जा रहा हूं अपनी ऊजी उठा के। अब यहाँ पे ये हो रहा होता है कि यार दो squad आपस में भिड़ रही होती है और यहाँ पे मेरे पे ऊजी की ऐसे गिनी चुनी सस्ती गोलियां बाकी हैं, उसके बावजूद भी पता नहीं कभी दीवार पे पेल लाऊं, कभी दरवाजे पे पेल लाऊं, गोली बर्बाद करके रखी है। लेकिन कोई नहीं यार, यूएमपी 45 भी है तो उससे जुगाड़ भिड़ा लेंगे कुछ। अब आगे फटा है नेट और किल फीड में देखने को मिला यार कोई नॉक हो चुका है, तो मैं बोलता हूं ऐसी तैसी अंधा रस करो बिल्कुल।
और यार ये जो गंदी आदत है ना यार, ये आदत किसी दिन पेटी बनवाएगी और कई बार बनवा भी चुकी है। मतलब देखो यार मुझे अच्छे से पता है कोई ना कोई आ रहा है, अरे यार अभी बंदा नॉक किया है, उसका भाई आएगा उसे बचाने, है ना। फुट स्टेप आ रहे, दबा दबा के बंदा भगते हुए आ रहे पूरी जान लगा के, उसके बाद भी पता नहीं क्यों दबाने का मन कर जाता है रिलोड का बटन, है ना। तो मैं रिलोड का बटन दबाता हूं और बंदा लगभग ऊपर पहुंच ही जाता है। मैं बोलता हूं ऐसी तैसी यार यहाँ पे ड्रॉप शॉट नहीं पिलाना, मेरी पेटी पिलेगी यहाँ पे। तो मैं बोलता हूँ भाई लेट जाओ यहाँ पे, धैड़ पैड़ बंदा आता है, ठीक है भाई बिल्कुल कंफ्यूज टाइप हो जाते हैं, पता नहीं कहां कहां गोली पेलते हैं। और जब तक वो मेरे को असल में पेलने लगते हैं यार, मेरी गन रिलोड हो जाती है, मैं उठता हूं और भाई की पेटी बनती है। खैर यहाँ पे सिभरनी जैसे तैसे खाली होता है यार, पेटी बनते बनते बचती है। और टेंशन मत लो, यहाँ पे जो भी सीन होंगे उन सब में मेरी पेटी बनते बनते बचेगी। और यार आखिर में तो गलत ही सीन हो जाते हैं। खैर जो भी हो, फिलहाल आगे पे हो रहा है एक ड्रॉप, है ना, अकेले जाना है ड्रॉप पे, पेटी बनने का खतरा है, लेकिन तुम्हारा भाई ढीठ है तो चाहे कुछ भी हो ड्रॉप पे जाएगा जरूर। और गाड़ी भी आ रही होती है उतने में ऊपर से। और यहां से मैं इतनी तेजी में भगता हूं ना, मतलब यार जहां पे फ्री का खाना मिलता है ना वहां पे भी नहीं भगाऊंगा मैं इतनी तेज। मतलब मैं बोलता हूं ऐसी तैसी अगर बॉट भी आ गया ना, एक बॉट भी आ गया, बॉट ने कान के बगल से भी गोली पेल दी ना, मेरी बेटी बन जानी है। तो मैं बोलता हूं भैया यहां से कट लो और हीलिंग पे लो पहले। मतलब देखो यार लूटूंगा तो मैं जरूर, है ना, मतलब यार थ्री we one किया है, लूटना तो बनता है, लेकिन वहां से पहले भग लेता हूं मैं, रिलोड भी नहीं करता गन को। और इसमें भी अभी मैं रिलोड की वजह से ठिलने वाला था। मतलब यार तीस गोली होती है एक में, है ना, एक्सटेंडेड के नाम पे तुम्हारे भाई को कद्दू कुछ नहीं मिलता, तो तीस गोली से दो बंदे तो पेल देता हूँ, तीसरे को डैमेज देता हूँ, लेकिन यार फिर दिक्कत हो जाती है। तो जैसे तैसे दोबारा से यहाँ पे ड्रॉप शॉट मेरी मदद करता है। तो ये चीज मैंने देखी यार, अगर आप वन we four कर रहे हो, जो भी सीन कर रहे हो ना, एक आध बार ड्रॉप शॉट जरूर पेल दो, क्योंकि मदद करता है, काफी मदद करता है। लेकिन याद रखना ड्रॉप शॉट की एक गलत बात है, दो गलत बात है, कभी कभी आपका एम भी खराब हो जाता है, आप अटक भी सकते हो दरवाजों पे। और दूसरी चीज यह है कि यार अगर बंदे ने गोली पेल दी ना आपके, सीधा सर पे लगती है, सीधा सर पे। आप अगर उसके सामने लेटे हो तो उसका एम सीधा सर पे जाएगा और आपकी पेटी भी बन सकती है। तो वही यार किस्मत की बात है, जो होगा देखा जाएगा, पेल दो ड्रॉप शॉट। खैर उसके बाद यहाँ पे मैं जा रहा हूं बाकी बंदों से पंगे लेने, फोर we one भी होगा बहुत ही जल्द, लेकिन उससे पहले धड़ पैड बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है वन एक्स बेट, जो कि एक बहुत बड़ी और ट्रस्टेड बैटिंग वेबसाइट है। इसकी मदद से आप क्रिकेट, फुटबॉल, बास्केटबॉल, वॉलीबॉल और जो भी मैचेस चलते हैं आप उन पर बेट लगा सकते हो और अपनी प्रिडिक्शन स्किल्स के थ्रू पैसे अर्न कर सकते हो। साथ ही साथ इसमें मिलता है आपको सात हजार रुपए तक का बोनस अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करोगे, जो कि आपके कमेंट सेक्शन में दिया होगा। और इसमें पैसे विड्रॉ करना भी बहुत आसान है, आप पेटीएम, पेपाल, गूगल पे किसी से भी पैसे विड्रॉ कर सकते हो और इसमें आप कई सारे मिनी गेम्स खेल के भी पैसे अर्न कर सकते हो। तो हाँ यार, अगर आपको इस चीज का शौक है तो इसे जरूर ट्राई करना, इसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। यहां पहले चलती है मिनी चौदह। मैं बोलता हूं अरे यार बेचारा बॉट है, इसकी पेटी बना देता हूं। उतने में ही भाई डेढ़ पेड़ पता नहीं कहां से बंदे आते हैं, वो भी गाड़ी भर के, और एकेएम वगैरह चलाते, पता नहीं यार बॉट का क्या ही हाल किया होगा उन्होंने। तो मैं यहां खड़े होकर बॉट फायरिंग देता हूं।
अब यहाँ पे मैं बोट फायरिंग दे क्यों रहा हूँ? देखो ऊपर मिनी चौदह मेरे ख्याल से एक बोट ही चला रहा था, है ना। तो उन गाड़ी वाले बंदों ने यार अत्याचार करके उसकी पेटी बना दी होगी। तो मैंने सोचा यार मैं भी यहाँ से एक पटकाऊंगा ना बॉट बन के, तो क्या पता ये लोग मेरे पे भी आए। और देखो वो लोग मेरी पेटी बना पाएंगे कि नहीं उसका नहीं पता, लेकिन यार मैं जान पूरी लगा दूंगा बॉट का बदला लेने के लिए। लेकिन यार मेरे ख्याल से वो लोग उसे पेल के निकल चुके होते हैं। तो मैं बोलता हूँ इसे हटाओ, वहां पर चलते हैं जहां पे मैं पहले जा रहा था। तो आगे फ्लेयर चली होती है, मैं वहां पर जा रहा होता हूँ, लेकिन उतने में ही एक गाड़ी दिखती है मुझे नीचे की साइड, तो पहले इसे निपटाना पड़ेगा। और आगे सिर्फ एक बंदा होता है, है ना। इसका मतलब यार मैं अकेला ढीठ बंदा नहीं हूं जो solo squad खेल रहा है, ये भाई भी भाई कर रहे हैं क्योंकि। और यहाँ पे मैं सोच रहा था यार मैं ही हूं जो डेढ़ आईक्यू गेम प्ले करेगा, है ना। मैंने सोचा यार ये बंदा कवर लेके बैठा होगा, मैं आराम से नेटिंग करूंगा। लेकिन हमारे भाई भी बहुत तेज थे, भाई ने उठा के दो तीन नेट फेंक दिए थे भाई। मतलब ठीक है यार मेरे नेट तो न जाने कहां कहां फटे, एक पत्थर के आगे फटा, एक दूर जाके किसी पेड़ के किनारे फटा, है ना। तो नेट से यार तुम्हारा भाई कद्दू कुछ नहीं उखाड़ पाया यहाँ पे। लेकिन यार अगर मैं वहां पे ठीपी लेता रहता ना उस पेड़ पे, तो मेरे नेट का नहीं पता, लेकिन इस भाई का नेट काम जरूर कर जाता, इसकी गारंटी है मुझे। खैर जो भी हो, यहाँ पे देखो अब फ्लेयर पे मैं जा नहीं सकता क्योंकि जोन आ चुका होता है, है ना। तो इसी एक बंदे को पेल देता हूं, लेकिन ऐसा नहीं है यार कि मैं उन्हें छोड़ दूंगा, नहीं यार फ्लेयर वाले बंदों को अभी नहीं छोड़ा जाएगा। तो यहां पे सीन क्या होता है यार, मैं फ्लेयर वाले बंदों का पीछा करता हूं, है ना। देखो क्या होता है गेम में, चार बंदे होते हैं, वो एक अकेले बंदे का पीछा करके उसकी पेटी बनाते हैं। यहां पे तुम्हारा भाई बिल्कुल उल्टा कर रहा है, यहां पे गाड़ी पे चार बंदे होते हैं, मैं इनका पीछा करके इनकी पेटी बनाने आया होता हूं। लेकिन यार पहले मुझे लगा था एक आध बंदे होंगे, लेकिन यहां पे आके जब चार फुटी स्टेप आते हैं ना यार, फटके चार हो जाती है, सही बता रहा हूं। और ऊपर से ये खतरनाक नेट करते हैं मेरे पे। और दिन ब दिन मेरा नेट के ऊपर से ना विश्वास हटता ही जा रहा है, हर दिन विश्वास थोड़ा थोड़ा कम होता जा रहा है। मतलब यार मेरे अलावा हर कोई इस दुनिया में, हर कोई मेरे ख्याल से अगर बॉट भी नेट करने लगेंगे ना, मेरे से बढ़िया नेट करेंगे। इतना तगड़ा नेट किया बंदे ने, पता नहीं कितना आईक्यू लगाया होगा भाई। ये बंदा टॉप टूप मारता होगा अपनी क्लास में, जहां तक मुझे पता है। मतलब एग्जैक्ट जहां पे मैं खड़ा हूं वहां पे नेट आता, ठीक वहीं पे। वो तो अच्छा हुआ मैं भग लेता हूं टाइम पे, है ना, नहीं तो यार यहीं पे पेटी बन जाती। खैर अब नेट से तो ये शांत नहीं होंगे तो मूली भी करते हैं ये लोग। अब यहां पे तुम्हारे भाई को नेट से वन एचपी भी कर दिया, ठीक है। मौली से जलाने की भी पूरी कोशिश करी गई, सब कुछ नाकाम हो गया। लेकिन अब तैयार हो जाओ यार, क्योंकि अब हमारी बारी है गोलियां चलाने की। तो देखो ये वन we four clutch.
और यहाँ पे मैं सही बता रहा हूँ यार, मुझे कहीं से भी, कहीं से भी नहीं लग रहा था कि मैं यहाँ पे जिंदा बच के निकल पाऊंगा। मतलब यार बंदूक की स्वाई क्यूनेड, ठीक है, मोली भी भैया ऐसी जगह पे पड़ती है जहां से मैं अच्छे से जल जाता हूं, लेकिन उसके बाद भी तुम्हारा भाई यहाँ पे जैसे तैसे करके वन we four clutch कर जाता है, ठीक है। मतलब लग नहीं रहा था भैया किसे लगा था, जब नेट फटा भाई एक एचपी बाकी थी मेरी। तो यार इस वन we four clutch के लिए, मेरी ढीठता के लिए, मतलब चार बंदों पर रस कर रहा हूं दूर भगने के बजाय यार इस चीज के लिए एक लाइक जरूर पेल देना, बिल्कुल नीला टैप कर दो पेल के, है ना। तो यहाँ पे जैसे तैसे बच गए और अभी जाके और भी ढीठता बाकी है तुम्हारे भाई में, तो हाँ बाकी बंदों से भी पंगे लेंगे। और हाँ भाई लोग, मुझे रिहो टीवी पे फॉलो करना मत भूलना, वहां पे अपन डेली लाइव स्ट्रीम करते हैं और साथ में खेलते हैं, और वहां पे time to time give away भी चलता रहता है, और अभी पोको का गिव अवे चल रहा है, तो फॉलो करना मत भूलना, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। खैर उसके बाद यहाँ पे मैं वहां जा रहा होता हूँ जहां पे ड्रॉप हुआ होता है। मतलब देखो इन बंदों पे फ्लेयर की गने थी, लेकिन वो नहीं मिला जो मुझे चाहिए, ठीक है। और तुम्हें पता है यार तुम्हारे भाई को क्या चाहिए होती है, एक एडब्ल्यूएम और एक ग्रोजा, बस भाई जिंदगी सेट हो जाती है। मतलब चिकन डिनर लगभग लगभग पक्का हो जाता है, कई बार नहीं भी होता, लेकिन हाँ यार चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं उस गन से। अब यहाँ पे हो रखा है ड्रॉप और यार बंदे दबा के पूरी जान लगा के गोलियां पहले होते हैं एक दूसरे को, तो मैं यहाँ सस्ते सैक में रुकता हूं और पेटियां बनाता हूं। और झाड़ी में एडजस्ट करके एक की तो पेटी बना दी, लेकिन एक नॉक पड़ा है। लेकिन यार यहाँ पे मैं उस बंदे की पेटी नहीं बना पाता, मतलब डैमेज बहुत दिया है, बंदा लगभग टिलने वाला था, लेकिन उतने में ही उसका कोई दोस्त मेरे ख्याल से एम टू फोर चिपका देता है मेरे। और यहाँ पे तांबे पे सुहागा करने यार पीछे से दो और बंदे आ जाते हैं, ठीक है। और मेरे ख्याल से ये तीसरी squad के बंदे हैं। और देखो एक बंदे पे होता है गिल्ली सूट भाई, है ना। अब गिल्ली सूट is equal to ड्रॉप के वेपन, और यार ड्रॉप के वेपन में यार ए डब्ल्यू एम भी हो सकती है, तो देखो ज्यादा पीक पाक किया ना मेरी पेटी बन सकती है एक ही सेकंड में। मतलब यार solo squad चल रहा है, हलवा नहीं सीधा पेटी बनती है इसमें। खैर वहां से मैं निकलता हूं, मैं नहीं चाहता यार दोनों जगह से घेर के मुझे पेल दिया जाए, तो मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे मुझे आगे बंदे दिखते हैं, तो मैं निकालता हूँ डीपी चेक्स और अंधा फायरिंग शुरू करता हूँ। और यहाँ पे मुझे दिल से दुख हो रहा होता है, ठीक है। मतलब जहां पे भी जा रहा हूं बंदे नॉक कर रहा हूं, पेटी नहीं बन रही है। अब देखो बड़ी मुश्किल से घूम के आके यहां से पेला मैंने नॉक किया, लेकिन यार वो बंदे भी ढीठ है, अब दूसरी साइड चल जाएंगे वो पत्थर के। तो मतलब जो भी हो तुम्हारे भाई को किल वो लेने नहीं दे रहे हैं। और दो बंदे दो squad आपस में भी लड़ रही थी, तो देखो अगर ठोका ना मैंने कहीं पे तो वो लोग मेरे को ठोक पीट करके मेरी ही पेटी बना देंगे। तो मैं क्या करता हूँ, मैं बोलता हूँ यार इनको लड़ने देता हूँ, थोड़ा साइड में जाके एंगल लेंगे। लेकिन यार जितना भी एंगल ले लो, उंगल ले लो, कद्दू कुछ नहीं होने वाला। मतलब देखो मैं इस साइड से पेलूंगा, बंदे उस पार चल जाएंगे पत्थर के, है मैं उस पार जाके पेलूंगा यार, बंदे इस पार आ जाएंगे पत्थर के। तो मैं बोलता हूँ जो होगा देखा जाएगा। मैं यहाँ पे ठीपी पी ले रहा हूँ और बस इंतजार कर रहा हूँ, ठीक है। और किस चीज का इंतजार कर रहा हूँ यार वो मुझे अभी समझ नहीं आ रहा, मतलब कुछ तो कर ही रहा था मैं यहाँ पे, लेकिन उतने में ही कुछ धमाकेदार होता है। आखिरकार ये लोग सामने सामने में फाइट लेंगे, तो मेरे पे बग्गी से ये लोग रस करते हैं और पेटियां बिक जाती हैं। और यहाँ पे इतनी खुशी होती है ना मुझे, इतनी खुशी होती है कि क्या ही बताऊं। मतलब यार आखिरकार जाके ऐसा हुआ कि नॉक करने के बाद किल भी ले पाया मैं, नहीं तो भैया घंटों से वही कर रहा हूँ, यहाँ पे डैमेज दे रहा हूँ, वहां पे डैमेज दे रहा हूँ, यहाँ पे नॉक किया, किल कद्दू भी नहीं मिल रही है, बंदे बच के निकल जा रहे हैं। अब ये लोग मेरे ख्याल से इन्हें लगा था यहाँ पे कोई भी नहीं है इसलिए ये यहाँ पे रस कर रहे थे, लेकिन यार हम यहाँ पे ढीठ की तरह बैठे पड़े होते हैं और हाथ में होती है डीपी, वो भी छह के साथ। तो यार चलते चलते ही दोनों बंदों की पेटी बना देता हूँ। और यार देखो अब लूटना तो बनता ही है, मतलब यार ये इस मैच का आखिरी लूट, आखिरी बार लूट रहा होता हूँ मैं मेरे ख्याल से, क्योंकि अब गलत सीन पूरे हो चुके हैं। देखो गाड़ी के नाम पे मेरे पे कद्दू कुछ नहीं पड़ा है, जो मेरी कार थी उसकी यार पेट्रोल खत्म हो चुकी है और ये बग्गी से धुआं आ चुका है। तो देखो यहाँ पे मैं ज्यादा दिमाग लगा नहीं सकता, ठीक है। मतलब देखो दिमाग ऐसे ही धीरे चलता है और टाइम भी नहीं मिलेगा दिमाग लगाने का, क्योंकि जैसी स्प्रे पड़ेगा वैसी बग्गी फटने को हो जाएगी। तो मैं बोलता हूँ जो होगा देखा जाएगा और जोन में निकल लेता हूँ। और यहाँ पे यार टोटल गलत सीन होने वाले हैं और यहाँ पे यार गलत सीन चालू हो जाते हैं। मतलब मैं क्या सोचता हूं कि देखो अभी चार बंदे बाकी हैं, मुझे लगता है वो बंदा जो ओपन से भग के आ रहा है वो किसी और टीम का है और यहाँ आगे जो घर से फुटी स्टेप आ रहे हैं वो किसी और टीम के हैं, है ना। और यार यही होता है जब भी मैं दिमाग लगाता हूं ना यार, कुछ ना कुछ गलत होता है मेरे साथ। देखो क्या होता है। और यार जब आपकी किस्मत में चिकन नहीं लिखा होता है ना यार, चिकन नहीं होता फिर तब, मतलब यार मैं क्या ही बोलूं, ठीक है। मैंने बोला यार ये तो दो तीन बंदे झपटने आ गए मेरे को, मेरी पेटी बनाने आ गए, ऊपर जाता हूं क्योंकि नीचे यार वहां पे छोटी सी जगह में फंस जाऊंगा मैं। मैं ऊपर जाता हूं, आधा सेकंड ऊपर रहता हूं भैया, ठीक उसी टाइम, ठीक उसी टाइम नेट फटता है और तुम्हारे भाई की पेटी गिर जाती है जमीन में। क्या ही बोलूं। अब देखो यहाँ पे मेरी गलतियां हैं, मैंने दो तीन गलती की यहाँ पे। पहली ये गलती की यार पेट्रोल क्यों नहीं था मेरे पे, गैस कैन होना चाहिए था मेरे पे, है ना, तब शायद मैं बचता, क्योंकि तब मैं कहीं और जाके गाड़ी रोकता, तमीज से गाड़ी रोकता। दूसरी चीज ये कि यार वो जो ए डब्ल्यू एम का फटका जो मैंने मिस किया ना शुरुआत में, वो मिस नहीं करना था, मुझे सीधा सर पे पेलना चाहिए था, क्योंकि देखो उसे नॉक कर देता तो कुछ तो कर पाता, कुछ तो उखाड़ पाता। और तीसरी चीज ये कि यार नेट से नहीं बच पाया मैं, मतलब देखो इसमें तो शायद क्या ही करता मैं, मुझे लगा ये लोग नीचे नेट करेंगे, लेकिन यार हमेशा की तरह बंदे ऊपर ही नेट करते हैं और ऊपर मेरे मुंह के सामने ही नेट होता है। खैर कोई नहीं यार, अगली बार कोशिश करेंगे ऐसी गलती ना हो, है ना। स्नाइपिंग तो सस्ती रहेगी लेकिन बाकी चीज से करने की कोशिश करेंगे। तो और आप मुझे कमेंट में जरूर बताना कि मुझे क्या करना चाहिए था कि यहाँ पे मैं चिकन कर पाता, है ना। कमेंट जरूर करना यार, ताकि अगली बार क्या पता मेरा डेढ़ आईक्यू दिमाग काम कर जाए और मैं चिकन कर सकूं। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही। जाते जाते इतने सारे क्लच कुलच के लिए like पेलना मत भूलना, और अगर आप यहाँ पे हो नए तो करो सब्सक्राइब, और भी ऐसे गलत सीन, गलत क्लच और सस्ती कमेंट्री के लिए। और जाते जाते वन एक्स बेट चेकआउट करना मत भूलना, उसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। तो कल मिलते हैं यार, बाय बाय।